हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ एक हेल्दी रेसिपी, मसाला वाला पालक पराठा रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगी तो please like, comment and subscribe करना ना भूलें। ये खाने में बहुत टेस्टी है और हेल्दी भी है। आ, चल चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इधर मैंने पानी रख दिया गर्म होने के लिए। देखिए पानी में गर्म हो गया और पालक हम डालेंगे। मैंने पालक को अच्छा से धो करके लिया और डाल दिया पालक, एक लीड दे दिया। दो मिनट तक उसको बॉईल किया। देखिए पालक को ऐसे थोड़ा पलट देंगे। ये देखिए दो मिनट में ही हो जाएगा ये। ये बस हो गया। उसको हम स्टेनर में छान के रखेंगे। मैंने निकाल दिया। देखिए ये ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे पालक को। एक प्लेट में मैंने डाल दिया देखिए इस तरह। और ठंडा होने के बाद ये मैंने एक मिक्सी जार लिया, मिक्सी जार में मैंने डाल दिया। और जो पालक पानी था ना, बॉयल वाला पानी, वही पानी ऐड करेंगे। वो पानी फेंकना नहीं, उसी पानी हम यूज करेंगे। मैंने डाल दिया वही पानी। फिर मिक्सी जार बंद कर देंगे और मिक्सी चलाएंगे, स्मूथ पेस्ट बना के तैयार करेंगे। देखिए मैंने स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर दिया। अभी हम आटा लगाएंगे। देखिए मैंने दो कप आटा लिया। ये कप जो है ना, ये 125 एम एल, मतलब ये 125 ग्राम होगा आटा एक कप में। और दो कप मैंने लिया, 250 ग्राम होगा टोटल आटा। और आटा में हम डालेंगे थोड़ा नमक, नमक ऐड करेंगे, कुछ भी ऐड नहीं करेंगे और बस सिर्फ नमक ऐड करेंगे। फिर उसके बाद हम डालेंगे, मैंने जो पेस्ट बना के रखी थी पालक वाला, वो ऐड करके हम आटा लगाएंगे। थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐड करिए। देखिए मैंने ऐड कर दिया और आटा हम लगा के तैयार करेंगे। जैसे हम नॉर्मल ऐसे पराठा बनाते हैं ना, ऐसे ही लगा के तैयार करेंगे। ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा पतला, ठीक। ये देखिए डो पूरा तैयार हो गया और उसको हम साइड में रख देंगे दस मिनट के लिए, रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे इसे कवर दे के। और इधर देखिए मैंने दो मीडियम साइज आलू लिया, बॉईल करके और छिलका हटा दिया, उसको मैंने मैशर से मैश कर दिया। और कढ़ाई लिया मैंने, कढ़ाई भी गर्म हो गया। उसमें हम डालेंगे ऑयल, दो चम्मच ऑयल डालेंगे, बस दो चम्मच से हो जाएगा।
तेल भी गरम हो गया और एक छोटा चम्मच से मैंने जीरा लिया, एक चम्मच जीरा भी चटक गया देखिए। फिर उसके बाद मैंने एक छोटा वाला प्याज मैंने काट कर रखा था छोटा छोटा, उसको हम डालेंगे। मैंने डाल दिया और थोड़ा उसको चलाएंगे देखिए। फिर उसके बाद लेंगे हरी मिर्च, मैंने छोटा छोटा काट के दो हरी मिर्च उसको छोटा छोटा काट के रखा, उसको हम ऐड करेंगे। फिर से कुछ सेकंड के लिए चलाएंगे। मैंने चला दिया देखिए। उसके बाद हम ऐड करेंगे आलू। मैंने आलू ऐड कर दिया देखिए। और आलू को ऐसे भुनेंगे कुछ सेकंड के लिए। मैंने एक टमाटर, छोटा वाला टमाटर को ऐसे छोटा छोटा काट दिया और उसमें ऐड कर दिया मैंने टमाटर। फिर उसको चलाएंगे अच्छा से। फिर उसके बाद हम डालेंगे उसमें हल्दी पाउडर। मैंने छोटा चम्मच से आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया और धनिया पाउडर हाफ हाफ चम्मच और रेड चिली पाउडर मैंने ऐड किया हाफ चम्मच भर। उसको हम चलाएंगे। उसके बाद मैंने लिया है स्वाद अनुযাयी नमक। देखिए मैंने नमक ऐड कर दिया। फिर उसको हम अच्छा से चलाएंगे। देखिए मैंने पूरा अच्छा से मिक्स कर दिया। लास्ट में मैंने डाल दिया धनिया पत्ता छोटा छोटा काट के और बस गैस ऑफ कर देंगे। मैंने गैस ऑफ कर दिया और ठंडा होने के छोड़ देंगे। ठंडा होने के लिए उसको छोड़ देंगे। दस मिनट बाद देखिए मैंने कवर खोल के देखा, ये पूरा स्मूथ हो गया देखिए। और अभी उसको हम बनाएंगे पराठा। देखिए मैंने इस साइज बनाकर रख दिया लोई, और आपका बड़ा साइज चाहिए तो बड़ा बना सकते हैं, मेरे को इस साइज चाहिए इसलिए मैंने इस साइज का ही रखा। और उसको हम बेलेंगे। ये देखिए पूरा ठंडा हो गया आलू मसाला। और साइड में रखेंगे। देखिए मैंने आटा थोड़ा लगा दिया और उसको बेलेंगे, बस बड़ा नहीं जा इस साइज रखेंगे। देखिए मैंने इस साइज रखा। फिर उसके बाद हम भरेंगे उसमें आलू मसाला और अच्छा से इसे धीरे धीरे फोल्ड करिए। इस तरह देखिए, इस तरह फोल्ड करके मुंह बंद कर देंगे। फिर उसके बाद हम धीरे धीरे उसको बेलेंगे। मैंने थोड़ा आटा लगा दिया बड़ में। फिर उसके बाद ज़्यादा प्रेस नहीं देंगे, बस हल्का हल्का हाथ में उसको ऐसे बेलते जाइए देखिए। और ज़्यादा प्रेस करेंगे ना तो फट जाएगी और इतना जल्दी भी नहीं फटेगी, क्यों ना उसमें पालक दिया है ना तो इतना जल्दी नहीं फटेगी। देखिए एक पराठा तैयार हो गया। और इस तरह भी आप बना सकते हैं पराठा। देखिए पहले ऐसे कर दीजिए धीरे धीरे, जैसे कटोरी कटोरी टाइप का बना दीजिए। फिर उसके बाद उसमें डालेंगे मसाला और मुंह बंद कर देंगे धीरे धीरे। देखिए घुम घुमाते जाइए आराम से, ज़्यादा प्रेस नहीं देना, बस हल्का हल्का हाथ से इसे दबाते जाइए और आराम से मुंह बंद हो जाएगी। आपको जैसे पसंद ऐसे बनाइए, जो आसान लगेगा जिस तरीका से इस तरीका आप बनाइए। बस मैंने इसे दो टाइप का बना के दिखाया आपको। बस इसे मुंह बंद कर देंगे, सेम प्रोसेस से हम बेल के तैयार करेंगे। ये देखिए तवा भी गर्म हो गया, हम अब डालेंगे एक पराठा मैंने डाल दिया देखिए, और धीरे धीरे ऐसे मीडियम फ्लेम में हम सेकते जाइए। मैंने मीडियम फ्लेम में ही सेका, एक साइड हो जाएगा फिर दूसरा साइड पलट देंगे। फिर उसके बाद घी व तेल दे सकते, मैंने ऑयल ऐड किया देखिए। फिर उसके बाद हम पलट देंगे, बस ये बन के तैयार हो गया। प्लेट में निकाल देंगे, मैंने प्लेट में निकाल दिया। और इस तरह सब पराठा जितना भी पराठा है ऐसे ही सेकेंगे सेम तरीका से। और देखिए मैंने सारा पराठा सेक के तैयार कर दिया। और इसके साथ मैंने आलू मटर और पालक का पत्ता दे के उसमें मैंने एक सब्जी बनाया और एक ग्रीन चटनी का साथ, किसी का साथ भी आप खा सकते हैं, अचार का साथ, टमाटर सॉस का साथ, किसी का साथ साथ खा सकते हैं, मज़ा ले सकते हैं। देखिए उसमें आलू डाला है ना पालक पराठा, हम लोग तो ऐसे पालक पराठा बनाते हैं, लेकिन इस तरह आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिए और यकीन मानिए ये खाने में बहुत।